C I E T N C E R T presents.
Trilingual Dictionary of History for Schools. इतिहास विद्यालयों के लिए त्रिभाषी शब्दकोश।
तारीख की लुगत स्कूलों के लिए सहल सानी।
Letter U, index, word and page number. Ulema, Ulama,
Page 130.
Ulus,
Page 130.
Umma,
Page 130.
Universal Adult Franchise,
Page 131.
Untouchability,
Page 131.
Upnayana,
Page 132.
Upanishads,
Page 132.
Ur,
Page 133.
Urbanisation,
Page 133.
Urf,
Page 134.
Ushr,
Page 134.
Uzhavar.
Page 135.
Now let's move to the Dictionary of History.
Page 130.
Ulema, Ulama. The term refers to the class of Islamic scholars who specialized in Muslim law, theology, and logic. It is on account of their learning, that is, ilm, in these areas that members of the ulema, that is, alim, functioned as teachers, that is, muallim, judges, that is, qazis, and lawyers, that is, mufti, in Islamic societies, and also as religious officers in Islamic State. During the Sultanate and the Mughal period, the ulema exercised great influence in deciding state policies. However, their influence remained moderate to insignificant during the reigns of powerful kings like Alauddin Khilji and Akbar. Often, the ulema as a class is associated with the preservation of Islamic traditions, although in many instances many of them have been pioneers of radical change. The class of ulema is not a priestly class, as in Islamic tradition. Every Muslim is entitled to lead the religious prayer. Nonetheless, as the members of the ulema are educated in special schools and therefore certified for their religious knowledge, they hold a status similar to that of priests in Islamic societies. Ulema, Ulama.
ये शब्द इस्लामी विद्वानों के उस वर्ग का द्योतक है जो मुस्लिम कानून, धर्म विज्ञान और तर्कशास्त्र के विशेषज्ञ थे। इन विषयों में उनकी विद्वता अर्थात इल्म के कारण ही Ulema अर्थात आलिम वर्ग के सदस्य इस्लामी समाजों में अध्यापकों अर्थात मुअल्लिम, न्यायाधीशों अर्थात काजी एवं वकीलों अर्थात मुफ्ती और इस्लामी राज्य में धार्मिक अधिकारियों के रूप में कार्य करते थे। सल्तनत और मुगल काल में Ulema ने राज्य की नीतियों के निर्धारण में बहुत प्रभावशाली भूमिका निभाई। किंतु अलाउद्दीन खिलजी और अकबर जैसे शक्तिशाली शासकों के शासन में उनका प्रभाव साधारण या नगण्य ही रहा। अक्सर एक वर्ग के रूप में Ulema का कार्य इस्लामिक परंपराओं की रक्षा से जुड़ा था। तथापि अनेक ऐसे उदाहरण मिलते हैं जिनसे ये पता चलता है कि समाज में आमूल परिवर्तन लाने में भी उनकी अग्रणी भूमिका रही है। Ulema धार्मिक कृत्य कराने वालों का वर्ग नहीं था, क्योंकि इस्लामी परंपरा में हर मुसलमान धार्मिक प्रार्थना कराने का हकदार होता है। फिर भी Ulema वर्ग के सदस्य विशेष मदरसों में शिक्षित होने के कारण धार्मिक ज्ञान के लिए प्रमाणित होते हैं। इसलिए इस्लामी समाजों में उन्हें पादरियों जैसी ही प्रतिष्ठा प्राप्त होती है।
Ulama, इससे मुराद इस्लामी स्कॉलरों की जमात है, जिन्हें इस्लामी कवानीन, अकायद और मंतिक में महारत हासिल होती है। ये अपनी उन्हीं महारतों यानी इल्म की बुनियाद पर Ulama यानी आलिम इस्लामी समाज में उस्ताद यानी मुअल्लिम, जज यानी काजी और वकील यानी मुफ्ती और इस्लामी रियासत में मजहबी कारिंदों यानी अफसर की हैसियत से काम करते थे। सल्तनत और मुग़ल दौर में रियासती मंसूबों की तश्कील में Ulama ख़ास किरदार अदा करते थे। ताहम ताकतवर हुक्मरान मसलन अलाउद्दीन खिलजी और अकबर के दौर में उनका असर रसूख मुतअद्दिल या गैर अहम था। Ulama अक्सर बहैसियत एक जमात इस्लामी रिवायतों की हिफाजत के लिए मुतय्यन थे। अगरचे बहुत सी मिसालें ऐसी हैं जिनमें गैर मामूली तब्दीलियों के लिए Ulama ज़िम्मेदार थे। इस्लामी रिवायत में Ulama बहैसियत जमात पादरियों की तरह नहीं होते, बल्कि हर मुसलमान नमाज़ पढ़ने का हक रखता है। ताहम Ulama ख़ास दरसगाहों के फ़ारिगुल तहसील और मजहबी उलूम में मसदका तौर पर सनद याफ्ता होने की वजह से इस्लामी समाज में वही मकाम रखते हैं जो पादरियों का होता है।
Ulus. In Mongol language, the term initially referred to a number of kin groups who owed their allegiance to a chief. Subsequently, the term also came to signify an indeterminate area, that is, without fixed boundary. During the period of rapid Mongol expansion under Chinggis Khan, such territories, that is Ulus, were allocated to his four sons.
However, by the middle of the 13th century, the term carried the sense of a territorial dominion. As such, Ulus came to be ruled by an individual dynasty. Ulus Mongol भाषा में ये शब्द आरंभ में अनेक परस्पर संबद्ध समूहों का द्योतक था, जो एक मुखिया के प्रति निष्ठा रखते थे। आगे चलकर ये शब्द एक ऐसे मध्यवर्ती क्षेत्र का भी सूचक बन गया, जिसकी कोई निश्चित सीमा नहीं होती थी। चंगेज खां के शासनकाल में जब मंगोल राज्य का तेज़ी से विस्तार हुआ तो ऐसे क्षेत्रों अर्थात उलूस को उसके चार बेटों में बांट दिया गया। किंतु तेरहवीं शताब्दी के मध्य तक इस शब्द को एक प्रभुता संपन्न राज्य क्षेत्र के अर्थ में लिया जाता था, क्योंकि प्रत्येक उलूस एक राजवंश विशेष द्वारा ही शासित होने लगा था।
उलूस, मंगोलियाई ज़बान में इस इस्तिलाह से मुराद बहुत से कराबतदार गिरोह हैं जो किसी एक सरदार के तयीन वफादार होते थे। बाद में इस इस्तिलाह का इस्तेमाल उन गैर मुतअय्यना इलाकों की तरफ़ इशारा करने के लिए भी किया गया जिनकी कोई मुतअय्यना हुदूद नहीं होती थीं। चंगेज़ खान के मातहत मंगोल की तेज़ रफ्तार गैर मामूली तौसी के ज़माने में उस तरह के इलाके यानी उलूस उसके चार बेटों को दिए गए थे। ताहम तेरहवीं सदी के वस्त से उस इस्तिलाह ने इलाकाई तसल्लुत का मफहूम हासिल कर लिया, इसलिए कि हर उलूस पर किसी एक हुक्मरान की ज़ाती हुकूमत होने लगी थी।
Ummah. It is an Arabic word which means a community. In the specific context of Islam, the word acquired significance before Muhammad's flight from Mecca in 622 CE, Hijrah, when the major groups in Medina and the migrants from Mecca formed themselves into a single community, that is Ummah, through their acceptance of Allah as the supreme God and Muhammad as his prophet. However, in the course of time, all those who accepted Islam came to be considered as part of the Ummah.
Page 131.
Ummah ये एक अरबी शब्द है जिसका अर्थ है एक समुदाय। इस्लाम के खास संदर्भ में इस शब्द ने 622 ईस्वी में पैगंबर मोहम्मद के मक्का से पलायन से पहले एक विशेष अर्थ प्राप्त कर लिया, जब मदीना में रहने वाले प्रमुख समूहों ने और मक्का से आने वाले अप्रवासियों ने मिलकर अल्लाह को एक परम परमेश्वर और मोहम्मद को उसके पैगंबर के रूप में स्वीकार करते हुए अपना एक समुदाय अर्थात उम्मा बना लिया। किंतु आगे चलकर उन सभी लोगों को जिन्होंने इस्लाम स्वीकार कर लिया था, उम्मा का ही एक हिस्सा माना जाने लगा।
उम्मा, उम्मत।
ये अरबी लफ्ज़ है जिसका मतलब तबका या कौम है। 622 ईस्वी में पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मक्का से मदीना हिजरत करने से पहले ही ये लफ्ज़ इस्लाम के मखसूस सियाक में एक ख़ास मफ़हूम इख्तियार कर चुका था। जब मदीना के बड़े गिरोह और मक्का के महाजरीन ने अल्लाह को खुदाए बरतर और मोहम्मद को उसके रसूल की हैसियत से तस्लीम करके खुद को उम्मत की शक्ल में ढाल लिया। ताहम रफ्ता रफ्ता उन तमाम लोगों को उम्मत का जुज़ समझा जाने लगा जिन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया।
Universal Adult Franchise. It is a system by which all adult citizens of a country, that is, a modern democratic state, are given the right to vote and elect their representatives for governance. However, the democratic values underlying the system evolved over a long period of time as the right to vote was initially quite restricted. Although the Constitution of the United States of America was the first to recognize the concept of adult franchise, it granted this right only to a minority of the adult population. Similarly, despite the fact that the National Assembly in revolutionary France passed the Declaration of the Rights of Man, yet it took a great deal of struggle to realize the goal of universal adult franchise in France. For a very long time, considerations of gender, property, race, educational qualifications, etc., held up the prospect of UAF from becoming the democratic norm. Much to the credit of the framers of the Indian Constitution, universal adult franchise became one of its abiding features from the very beginning. As of now, all adult citizens of India above the age of 18 enjoy this right. सार्वजनिक वयस्क मताधिकार ये एक ऐसी प्रणाली है जिसके अंतर्गत किसी देश अर्थात एक आधुनिक लोकतंत्रात्मक राज्य के सभी वयस्क नागरिकों को मतदान करने और उसके द्वारा शासन हेतु अपने प्रतिनिधि चुनने का अधिकार दिया जाता है। किंतु इस प्रणाली के अंतर्गत उपलब्ध लोकतंत्रीय मूल्य विकसित होने में एक लंबा अरसा लगा, क्योंकि प्रारंभ में मतदान का अधिकार काफी सीमित था। यद्यपि संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान ने सर्वप्रथम वयस्क मताधिकार की अवधारणा को मान्यता दी थी, फिर भी उसने ये अधिकार वयस्क लोगों में से कुछ को ही दिया था। इसी प्रकार क्रांतिकारी फ्रांस में भी यद्यपि राष्ट्रीय विधानसभा ने मानव अधिकारों की घोषणा पारित कर दी थी, फिर भी फ्रांस में सार्वजनिक वयस्क मताधिकार के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए काफी संघर्ष करना पड़ा। काफी लंबे समय तक लिंग, संपत्ति, प्रजाति, शैक्षिक योग्यताओं जैसे अनेक तत्वों ने सार्वजनिक वयस्क मताधिकार की संभावना को लोकतंत्रात्मक मानदंड बनने से रोके रखा।
भारतीय संविधान निर्माताओं को ये श्रेय जाता है कि हमारे यहाँ सार्वजनिक वयस्क मताधिकार प्रारंभ से ही हमारे संविधान का अभिन्न अंग बन गया। इस समय भारत के सभी वयस्क नागरिक जिनकी आयु 18 वर्ष या उससे अधिक है, इस अधिकार का प्रयोग कर सकते हैं।
हमागीर बलीगान हक राय दही। ये इंतखाब एक निज़ाम है जिसमें तमाम बालिग मुल्की शहरियों यानी मौजूदा जमहूरी रियासतों को हुकूमत के लिए अपना नुमाइंदा मुंतखब करने और राय दही का हक दिया जाता है। ताहम उस निज़ाम के तहत जमहूरी इकदार को बहाल करने में तवील मुद्दत लगी, इसलिए हक राय दही इब्तिदा में बिल्कुल महदूद था। अगरचे रियासत हाय मुत्तहिदा अमरीका पहला मुल्क है जिसने हमागीर बालिगन हक राय दही को मंजूर किया, ताहम बाशिंदों में सिर्फ बालिग अक़लियत को ही यह हक दिया गया था। इस तरह हकीकत के बावजूद कौमी असम्बली ने इनकलाबी फ्रांस में मर्दों के हुकूक का ऐलान कर दिया था, फिर भी हमागीर बालिगन हक राय दही के हदफ को हासिल करने के लिए फ्रांस में सख्त जद्दोजहद करनी पड़ी। अरसा दर्ज तक जिन्स, जायदाद, नस्ल, तालीमी लियाकतों वगैरह के ख़यालात ने हमागीर बालिगन हक राय दही यानी यू ए एफ के इम्कानात को जमहूरी उसूलों में शामिल होने से रोक कर रखा। आईन हिंदुस्तान के तश्कील कनंदगान की बदौलत हमागीर बालिगन हक राय दही इब्तिदा से ही आईन हिंदुस्तान का एक मुस्तकिल जुज़ बन गया। जैसा कि आज 18 साल से ज़्यादा उम्र वाले हर हिंदुस्तानी शहरी को हक हासिल है कि वो हक राय दही का इस्तेमाल कर सकते हैं।
Untouchability. The term refers to a typical social practice that existed in India under which specific social groups, on account of their traditional occupations of polluting nature, were considered as untouchables by other social groups. Though the practice finds no mention in the Vedas, yet later treatises like the Arthashastra and Manusmriti did respectively refer to segregation of groups performing unclean occupations from the rest of the society. In course of time, the practice also came to involve imposition of severe social disabilities on such groups. Despite the fact that the rise of heterodox sects like Buddhism and subsequently the sweeping waves of the Bhakti movement made sincere efforts to ameliorate their condition, yet the practice continued unabated.
In modern times, serious attempts were made both by the 19th century social reformers as well as by Mahatma Gandhi to eradicate the social evil. Through self-respect movements and political mobilization with the adoption of Constitution of India in 1950, the practice became unconstitutional. Further, on the passage of the Untouchability Offence Act of 1955, it became punishable by law. Successive governments in independent India have also taken many steps of affirmative action to uplift the so-called untouchable classes.
Page 132.
अस्पृश्यता ये शब्द भारत में अस्तित्व में रही एक खास किस्म की सामाजिक प्रथा का सूचक है, जिसके अंतर्गत समाज के कुछ खास समूहों को उनके द्वारा परंपरागत रूप से किए जाने वाले कार्यों के कारण समाज के अन्य वर्गों द्वारा अछूत समझा जाता था। यद्यपि वेदों में इस प्रथा का कोई उल्लेख नहीं मिलता, तथापि अर्थशास्त्र तथा मनुस्मृति जैसे परवर्ती ग्रंथों में गंदे कार्यों को करने वाले समूहों को समाज के अन्य वर्गों से अलग रखने की बात कही गई है। आगे चलकर इन समूहों पर अन्य कई प्रकार की सामाजिक अयोग्यताएँ थोप दी गईं। हालाँकि बौद्ध धर्म जैसे कुछ असनातनी पंथों के प्रादुर्भाव से और आगे चलकर भक्ति आंदोलन के सुधारवादी सिद्धांतों से उनकी स्थिति में कुछ सुधार आया, फिर भी ये प्रथा बराबर जारी रही। आधुनिक काल में 19वीं शताब्दी के समाज सुधारकों और महात्मा गांधी दोनों द्वारा इस सामाजिक बुराई को दूर करने के प्रयत्न किए गए। आत्मसम्मान संबंधी आंदोलनों और 1950 में भारतीय संविधान के प्रवर्तन के साथ राजनीतिक एकजुटता के कारण अस्पृश्यता की प्रथा असंवैधानिक घोषित कर दी गई। तत्पश्चात 1955 में अस्पृश्यता अपराध अधिनियम पारित किए जाने के बाद ये प्रथा कानून द्वारा एक दंडनीय अपराध बन गई। इसके अलावा स्वतंत्र भारत में क्रमिक रूप से कार्यरत सभी सरकारों ने अछूत कहे जाने वाले सभी वर्गों के उत्थान के लिए अनेक सकारात्मक कदम उठाए हैं।
छूत छात इस इस्तिलाह से मुराद एक ऐसा समाजी तरीक़ाकार है जिसके तहत हिंदुस्तान में बाज़ तबकों को उनके नापाक रिवायती पेशों की वजह से समाज के दूसरे तबके अछूत समझते थे। अगरचे उस तरीके का ज़िक्र वेदों में नहीं है, फिर भी बाद की किताबों जैसे अर्थशास्त्र और मनुस्मृति दोनों में चंद गिरोहों को नापाक पेशा इख्तियार करने की वजह से समाज के बकाया गिरोहों से अलग होना बताया गया है। रफ्ता रफ्ता उन गिरोहों पर बहुत सी सख्त समाजी पाबंदियाँ भी आयद हो गईं। इस हकीकत के बावजूद के बहुत से आज़ाद ख्याल फ़िरक़े, मसलन बौद्ध मत और बाद में भक्ति तहरीक की कामयाब लहरों ने उनके हालात को बेहतर करने के लिए पुरखुलूस जद्दोजहद की, फिर भी ये तरीका आज तक मुसलसल जारी है।
जदीद दौर में 19वीं सदी के समाजी मसलहीन और महात्मा गांधी दोनों ने उस समाजी बुराई को ख़त्म करने की संजीदा कोशिश की। तहरीक इज़्ज़त नफ्स और सियासी तहरीक की वजह से 1950 में आईन हिंदुस्तान को तस्लीम करने के साथ ही इस तरीक़े को गैर कानूनी करार दे दिया गया। मज़ीद ये कि 1955 के कानून अहानत छूत छात यानी Untouchability ऑफेंस एक्ट के तहत उस तरीके को कानूनन जुर्म करार दे दिया गया। आज़ाद हिंदुस्तान में आने वाली हुकूमतों ने भी अछूत समझे जाने वाले तबके की फलाह के लिए बहुत से मुस्बत इकदाम किए हैं।
Upanayana. Among the sacraments, that is sanskaras, recognized in the Hindu tradition, the term stands for taking the child to a teacher for education. Its most notable feature rests on the belief that by performing this rite, the initiated would receive a spiritual rebirth, that is, Dvija. This sacrament was reserved for the young male members of the first three varnas, namely the Brahmanas, the Kshatriyas, and the Vaishyas, with the ideal age 8, 11, and 12 respectively prescribed for their initiation. However, there are also instances of girls having been initiated during the Vedic times. As a mark of such initiation, the initiates, that is, Upanita, would wear the sacred thread, that is, Yagyopavita, which would continuously remind them of their vow to steadfastly pursue their social religious duties. In due course of time, as proficiency in Vedic studies was more exclusively expected of the Brahmanas, the sacrament remained confined to the latter, which is performed to the present day. उपनयन ये हिंदू परंपरा में मान्यता प्राप्त संस्कारों में से एक संस्कार है, जिसका तात्पर्य है शिक्षा के लिए बालक को गुरु के पास ले जाना। इस संस्कार की सबसे उल्लेखनीय विशेषता ये विश्वास है कि इसके द्वारा उपनीत बालक को आध्यात्मिक जन्म अर्थात द्विज का दर्जा प्राप्त हो जाएगा। ये संस्कार प्रथम तीन वर्णों अर्थात ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य के बालकों के लिए ही आरक्षित था। इस संस्कार के लिए ब्राह्मण बालक की आदर्श आयु आठ वर्ष, क्षत्रिय बालक की ग्यारह वर्ष और वैश्य बालक की बारह वर्ष मानी गई थी। किंतु कुछ ऐसे भी उदाहरण मिले हैं जिनसे ये पता चलता है कि वैदिक काल में लड़कियों का भी उपनयन संस्कार होता था। उपनयन संस्कार के प्रतीक के रूप में उपनीत बालक को यज्ञोपवीत पहनाया जाता था, जो उन्हें अपने सामाजिक धार्मिक कर्तव्यों का पालन करने के व्रत की निरंतर याद दिलाता रहता था। कालांतर में वैदिक अध्ययन का कार्य अधिकतर ब्राह्मणों से ही अपेक्षित होने के कारण ये संस्कार भी ब्राह्मणों तक ही सीमित हो गया, जो आज तक चल रहा है।
उपनयन ये हिंदू रिवायत की एक तस्लीम शुदा मुक़द्दस रस्म यानी संस्कार है, जिसमें बच्चे को उस्ताद के पास आगाज़ तालीम के लिए ले जाया जाता है। उसकी ख़ास खूबियों का इन्हिसार इस अकीदे पर है कि इस रस्म की अदायगी से रूहानियत नू यानी द्विजा हासिल होती है। ये मुक़द्दस रस्म इब्तिदाई तीन वर्णों यानी ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य के लड़कों के लिए ही बाल तरतीब उनकी मिसाली उम्रों आठ, ग्यारह और बारह साल के साथ महफूज थी। लेकिन कुछ ऐसी मिसालें भी हैं कि वैदिक अहद में लड़कियों को भी उस रस्म की अदायगी के लिए उस्ताद के पास ले जाया जाता था। इस रस्म को अदा करने वाला यानी उपनीत को बतौर निशान मुक़द्दस धागा यज्ञोपवीत बांधा जाता है, जो मुसलसल इस बात को याद दिलाता है कि वो साबित कदमी से अपने समाजी व मजहबी फ़राइज़ की पैरवी करे। मरूर आयाम के साथ वेदों के मुताले में महारत की उम्मीद ख़ास तौर पर ब्राह्मणों से की जाने लगी। चुनाचे बाद में मुक़द्दस रस्म यानी संस्कार भी उन तक महदूद होकर रह गई जो आज तक जारी है। Page 133.
Upanishads. It is the plural of the Sanskrit word Upanishad, which means sitting near devotedly. Since the Upanishads form the last part of the Vedas, these are also called the Vedanta. The Upanishads represent the philosophical essence of the Vedas and, like the latter, were handed down the generations orally. Originally, how many Upanishads existed is not known, though the Muktika Upanishad provides a list of 108 Upanishads, which vary in length and style of composition. Out of these, Adi Shankara had recognized 16 as authoritative and had written commentaries on 10, which are Isha, Kena, Kath, Prashna, Mundak, Mandukya, Chandogya, Brihad Aranyak, Aitareya, and Taittiriya. The importance of the Upanishads in Vedic studies can be gauged from the latter's declaration that the being that is to be known, that is, can be had only through the Upanishads. Our nation's motto, Satyameva Jayate, is taken from the Mundaka Upanishad. Upanishad यह संस्कृत भाषा का शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ है समर्पित भाव से पास बैठना। चूँकि उपनिषद वैदिक साहित्य के अंतिम भाग हैं, इसलिए इन्हें वेदांत भी कहा जाता है। उपनिषद वेदों का दार्शनिक सार प्रस्तुत करते हैं और वे वेदों की तरह ही पीढ़ी दर पीढ़ी मौखिक रूप से सौंपे जाते रहे हैं। मूल रूप में कितने उपनिषद थे ये ज्ञात नहीं है। वैसे तो मुक्तिक उपनिषद में 108 उपनिषदों की सूची मिलती है।
जो आकार तथा रचना शैली की दृष्टि से भिन्न भिन्न प्रकार के हैं। आदि शंकर ने इनमें से सोलह उपनिषदों को ही प्रामाणिक माना था और उनमें से दस पर अपना भाष्य लिखा था। ये दस उपनिषद हैं ईश, केन, कठ, प्रश्न, मुंडक, मांडुक्य, छांदोग्य, बृहद आरण्यक, ऐतरेय और तैत्तिरीय। वैदिक अध्ययन में उपनिषदों का महत्व उनमें की गई इस घोषणा से ही जाना जा सकता है कि ज्ञेय का ज्ञान उपनिषदों से ही हो सकता है। हमारे राष्ट्र का आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया गया है।
उपनिषदें, ये संस्कृत लफ्ज़ उपनिषद की जमा है, जिसके मानी मराकबे में बैठना है। चूँकि उपनिषद वेदों के आखिरी हिस्से पर मुश्तमिल हैं, इसलिए उन्हें वेदांत भी कहा जाता है। उपनिषदें वेदों की फ़लसफ़ियाना रूह को पेश करती हैं, जो ज़ुबानी तौर पर बाद की नस्लों तक पहुँचती रही हैं। ये असलन कितनी थीं, ये मालूम नहीं है। ताहम मक्तक उपनिषद 108 उपनिषदों की फहरिस्त फराहम करती है, जो तौलात और तरतीब के लिहाज से मुख्तलिफ़ हैं। उनमें आदिशंकर ने 16 को मस्तंड करार दिया और 10 पर तबसरा भी किया, जिनके नाम हैं ईशा, केना, कठ, प्रश्न, मुंडका, मंडुक्य, छंदोग्य, बृहदारण्यक, ऐत्रेय और तैत्तिरीय। वेदों के मुताले के लिए उपनिषदों की अहमियत का अंदाज़ा बाद के उस बयान से किया जा सकता है कि वजूद बारी का पता सिर्फ़ उपनिषद से ही मालूम होता है। हमारा कौमी मकसद सत्यमेव जयते मुंडका उपनिषद से लिया गया है।
Ur. The term refers to one of the three types of village assemblies that are found in Tamil inscriptions, the other two being the Sabha and the Nagaram. According to some historians, though, the term also refers to one of the basic units of the rural society in early medieval South India, especially in the Chola Mandalam. This was the commonest type of village assembly, which included all classes of land-holding people in the village, whereas the Sabhas and the Nagarams were exclusive assemblies of the Brahmanas and the traders and merchants respectively. So far as the functions of the Ur is concerned, it dealt with matters related to land management, irrigation, roads, charitable endowments, etc. It is also suggested that the Ur made rules for its own functioning. However, in case of an issue of larger concern, all the three kinds of assemblies consulted each other to arrive at a decision.
और तमिल अभिलेखों में तीन प्रकार की ग्राम सभाओं का उल्लेख मिलता है। उर उनमें से एक है और सभा तथा नगरम शेष दो हैं। कुछ इतिहासकारों के अनुसार ये शब्द आरंभिक मध्यकालीन दक्षिण भारत, विशेष रूप से चोलमंडलम में ग्रामीण समाज की एक बुनियादी इकाई के लिए भी प्रयुक्त होता था। और सबसे सामान्य ग्राम सभा थी, जिसमें भूमि रखने वाले ग्रामीण लोगों के सभी वर्ग शामिल थे, जबकि सभा में केवल ब्राह्मण और नगरम में व्यापारी तथा सौदागर लोग शामिल होते थे। जहाँ तक उर के कार्यों का संबंध है, ये भूमि प्रबंध, सिंचाई, सड़क, धर्मदाय आदि से संबंधित मामलों को निपटाती थी। ये भी कहा जाता है कि उर स्वयं अपने कार्य संचालन के लिए नियम बनाती थी। किंतु यदि कोई व्यापक महत्व का प्रश्न उपस्थित होता था तो उसका निर्णय करने के लिए तीनों सभाएँ एक दूसरे से परामर्श करती थीं।
उर। इस इस्तिलाह से मुराद तमिल कुतुबों में मज़कूर तीन तरह की देही असेंबलियों में से एक है। दूसरी दो असेंबलियाँ सभा और नगरम हैं। बाज़ मुअर्रिखीन के मुताबिक इस इस्तिलाह से मुराद इब्तिदाई अहद वस्ता में जुनूबी हिंदुस्तान बिलखुसूस चोला मंडलम के देही समाज की एक बुनियादी इकाई भी है। ये एक तरह से गाँव की आम असेंबली थी, जिसमें गाँव के हर तबके के मालिकाना ज़मीन शरीक होते थे, जबकि सभा में सिर्फ़ ब्राह्मण और नगरम में सिर्फ़ ताजिर और सौदागर शरीक होते थे। जहाँ तक उर की जिम्मेदारियों का ताल्लुक है तो ये ज़मीन, सिंचाई, सड़क और खैराती अतियात वगैरह से मुतालिक इंतज़ामी उमूर की देख रेख करती थी। कहा जाता है कि उर अपनी जिम्मेदारियों से मुतालिक खुद कानून बनाती थी। ताहम, बड़े मसाइल के हल के लिए तीनों इस तरह की असेंबलियाँ एक दूसरे से मशवरा करती थीं।
Urbanisation. In history, the term refers to the process through which cities are formed. The earliest known examples of cities go back to the fourth millennium BCE, when in Mesopotamia, between the river Tigris and Euphrates, settled agriculture and surplus food production allowed large segments of populations to settle in concentrated areas and engage in non-agricultural activities. In the Indian subcontinent, too, a largely city-based civilization developed around Harappa and Mohenjo-daro in the third millennium BCE. A second urbanization in the Ganga Valley occurred around 6th century BCE on account of improved knowledge of cultivation and the use of effective implements made of iron. Increasing trade in grain and other manufactured goods was both a cause and consequence of this process of urbanization.
The growth of money economy and minting of coins also became a hallmark of this process. During the medieval period also, the process of urbanization continued as new centers of political power, trade and commerce and pilgrimage flourished. In modern times, in the wake of the Industrial Revolution, rapid urbanization was witnessed in Europe and North America. Consequent upon the British rule, a similar phenomenon also gradually occurred in India.
Page 134.
नगरीकरण इतिहास में ये शब्द उस प्रक्रिया का द्योतक है जिसके माध्यम से नगरों का निर्माण होता है। नगर निर्माण के प्राचीनतम उदाहरण चौथी सहस्राब्दी ईसा पूर्व के हैं, जब मेसोपोटामिया में दजला और फरात नदियों के मध्यवर्ती प्रदेश में स्थायी कृषि और आवश्यकता से अधिक खाद्य उत्पादन के कारण भारी संख्या में लोग कुछ निर्धारित स्थानों पर बस गए और कृषि भिन्न गतिविधियों में संलग्न हो गए। भारतीय उपमहाद्वीप में भी तीसरी सहस्राब्दी ईसा पूर्व में हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के आसपास अधिकांशतः नगर आधारित सभ्यता विकसित हुई। कृषि संबंधी ज्ञान में बढ़ोतरी और लोहे से बने कारगर औजारों के इस्तेमाल के कारण छठी शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास गंगा की घाटी में द्वितीय नगरीकरण हुआ। खाद्यान्नों तथा अन्य निर्मित वस्तुओं के व्यापार में हुई वृद्धि नगरीकरण की इस प्रक्रिया का कारण और परिणाम दोनों थी। मुद्रा आधारित अर्थव्यवस्था का विकास तथा सिक्कों का निर्माण इस प्रक्रिया के विशेष अंग थे। मध्यकाल में भी नगरीकरण की ये प्रक्रिया जारी रही, जब राजनीतिक शक्ति, व्यापार तथा वाणिज्य और तीर्थयात्रा के नए केंद्र फले फूले। आधुनिक काल में औद्योगिक क्रांति के प्रारंभ से ही यूरोप और उत्तरी अमेरिका में तेज़ी से नगरीकरण हुआ। भारत में भी ब्रिटिश शासन प्रारंभ होने के बाद शनैः शनैः ऐसी ही स्थिति उत्पन्न हुई।
शहरकारी। तारीख में इस इस्तिलाह से मुराद एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए शहरों की तश्कील होती है। कदीम तरीन मारूफ शहरों की मिसाल गुज़िश्ता चार हज़ार कबल मसीह में मिलती है, जब मेसोपोटामिया में दरियाए दजला और फरात के दरमियान मुस्तकिल ज़र्रात और ग़िज़ाई अजनास ज़ायद मिकदार में पैदा होने के सबब कसीर तादाद में लोग मखसूस जगह आबाद और गैर ज़र्राती सरगर्मियों में मशगूल हो गए। बर्रे सगीर हिंद में तीसरे हज़ारे कबल मसीह हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो के आसपास बड़ी शहरी तहजीब की तरक्की हुई थी। दूसरी शहरकारी तकरीबन छठी सदी कबल मसीह काश्तकारी में तरक्की और लोहे के मौसूर औजारों के इस्तेमाल की वजह से वादी गंगा में हुई। अनाज और दीगर मसनूई सामानों की तिजारत में शहरकारी का सबब और नतीजा भी था।
माइशात, ज़र और सिक्का साजी की तरक्की भी उस तरीक़ा कार का अहम जुज़ था। अहद वस्ता में भी शहरकारी का अमल जारी रहा, इसलिए कि उस दौर में भी सियासी ताकत, तिजारती व इक्तिसादी मरकज़ और ज़ियारत गाहों को उरूज हासिल हुआ। असर जदीद में यूरोप और शुमाली अमेरिका में सनाती इनकलाब के ज़ेर असर गैर मामूली तौर पर शहर आबाद हुए। इस तरह के मुजाहिरे बरतानवी हुकूमत के नतीजे में रफ्ता रफ्ता हिंदुस्तान में भी रूनुमा हुए।
Urf. This is an Arabic word which was used to refer to the local customs and practices that prevailed in India during the rule of the Delhi Sultans and the Mughals. Often, these urfs were readily accepted in all cases where they did not contradict the Islamic laws, that is, Sharia. In cases where there were diversions, the urfs were made acceptable through innovative legal interpretations, that is, hiyal. The Fatwa al-Alamgiriya, a work of Islamic laws, which was composed during Aurangzeb's rule, explains such legal interpretations helped in striking a balance between the Sharia and the Urfs. Urf ये एक अरबी शब्द है जिसका प्रयोग उन स्थानीय रीति रिवाजों तथा पद्धतियों के लिए किया जाता है जो दिल्ली के सुल्तानों और मुगलों के शासनकाल में भारत में प्रचलित थीं। अक्सर इन उर्फों को उन सभी मामलों में बेहिचक स्वीकार कर लिया जाता था जहां उनका इस्लाम के कानूनों अर्थात शरिया से कोई टकराव नहीं था। लेकिन जहां कोई विरोध था वहां उर्फों को कोई नया कानूनी अर्थ अर्थात हियाल देकर उन्हें स्वीकार्य बना लिया जाता था। इस्लामी कानूनों की किताब फतवा आलमगीरी, जो कि औरंगज़ेब के शासनकाल में रची गई थी, से पता चलता है कि इन कानूनी व्याख्याओं ने शरिया और उर्फों में संतुलन स्थापित करने में मदद की।
उर्फ ये अरबी लफ्ज़ है जिसका इस्तेमाल उन इलाकाई रस्म रिवाज के लिए किया जाता है जो हिंदुस्तान में दिल्ली के सुल्तानों और मुग़लों के दौर में हुकूमत में राइज थे। अक्सर व बेशतर एराफ को उन तमाम उमूर में फ़ौरन मंजूर कर लिया गया जो इस्लामी कवानीन यानी शरीयत के ख़िलाफ़ नहीं थे। अगर कहीं शरीयत के मुखालिफ भी थे तो उन्हें अख्तराई व शरई तशरीहात यानी हियाल के बाद अपना लिया गया। इस्लामी कवानीन के मजमुआ फतवा आलमगीर, जिसकी तदवीन बादशाह औरंगज़ेब के दौर में हुई, शरई तशरीहात, शरीयत और आराफ के दरमियान गैर मामूली ततबीक को वाज़े करता है।
Ushr. The term refers to a type of tax that was levied on land allotted to Muslims under the Delhi Sultans and the Mughals. The tax was usually fixed at one-tenth of the agricultural produce if the land was watered by rain, and at one-twentieth of the produce if artificial means, bucket or wheels were employed.
Ushr ये एक प्रकार का कर होता था जो दिल्ली के सुल्तानों और मुगलों के शासनकाल में मुसलमानों को आवंटित ज़मीन पर लगाया जाता था। ये कर आमतौर पर उस समय खेती की उपज के दसवें भाग के बराबर होता था, जब खेती की ज़मीन की सिंचाई वर्षा से होती थी, और ये तब उपज के बीसवें भाग के बराबर होता था, जब सिंचाई अरहट, बाल्टी आदि कृत्रिम साधनों से की गई होती थी।
पेज 135 Ushr इस इस्तिलाह से मुराद एक किस्म का महसूल है जो सलातीन दहली और मुग़लों के दौर में मुसलमानों को दी गई ज़मीन पर लगाया जाता था। आमतौर पर यह महसूल मुतय्यन था। अगर बारिश के पानी से खेती हुई हो तो पैदावार का दसवां हिस्सा और अगर सिंचाई के लिए मसनूई तरीका कार मसलन डोल या कुएँ का इस्तेमाल किया जाता तो पैदावार का बीसवां हिस्सा लिया जाता था।
Uzhavar. It is a Tamil word meant to refer to an ordinary plowman or farmer in contrast to landowners who are called Vellal. See also Vellal. Uzhavar ये एक तमिल भाषा का शब्द है जिसका प्रयोग एक साधारण किसान या हलवाहे के लिए किया जाता है, जबकि बड़े भूमि स्वामियों को वेल्लाल कहा जाता है। वेल्लाल भी देखें।
Uzhavar ये एक तमिल लफ्ज़ है जिससे मुराद मामूली किसान या हल चलाने वालों से है। इसके मुकाबले में बड़े बड़े ज़मींदारों को वेल्लाल कहा जाता था। मजीद देखें वेल्लाल।
Letter U of Trilingual Dictionary of History for Schools ends here. Read by Suchitra Gupta.
And Mohammad Saad.
Trilingual Dictionary. You were just listening to this presentation. Project Coordination Rajesh Nimesh. Subject Coordination Dr. Seema Shukla Ojha. Project Advice Dr. Bharti Kaushik. Technical Coordination Batilang Lingdo. Assistance in Production Meenakshi Kukreti. Framework Advice Ajit Horo. Production Coordination Vandana Arimardan. Produced and directed by Vimlesh Chaudhary. And this presentation is brought to you by CIET NCERT, New Delhi, India.